पांगर मों में चोरों ने एक घर से लाखो रुपए की नगदी वा सोने चांदी के गहने चुरा लिये वहीं फीडित ने मामले की तहरीर पुलिस को दी है आपको बता दे कि पुलिस भी आरोपियों की तलास में जुड़ गई है मामला थाना बेहटा मुझावर छेतर के गाउं गौरिया कला का है यहां के राहुल पुत्र सिया राम ने पुलिस को तहरीर दे कर बताया कि वा पत्नी बच्चों के साथ लफनों में रहकर काम करता है उसके पिता सिया राम और मा घर में रहते हैं वही पिता घर के बाहर बारांदे में और मा कमरे में सो रही थी वही इस दोरां छट से चोर घर के अंदर घुज गए वही कमरे में रखे तीन सोने की चैन, तीन जोड़ी जुंके, छै अंगुठी, चार से थार्व वह पांच जोड़ी पायल और 32,000 की नगदी सहीत करीब 5 लाख रुपय का सामान चोरी कर लिया जब मातापीता सुबह सो कर उठे तो अलमारी वा बकसे का ताला तूटा देखकर घटना की जानकारी दी आपको बता दे कि इस मामले में थाना प्रभारी रमेश चंदर सहनी ने बताया कि घटना की तहरेर मिली है वही मामले की च्छान बेट कर कारिवाही भी की जाएगी विर्य रिपोर्ट आईपियन